जन्तादल यूनाइटिड में घमासान मचा हुआ है बिहार में बीजेपी से हाथ मिलाते ही जेडियू में बगावत का दौर भी शुरू हो गया सबसे पहले बगावत का बिगुल फूंका पार्टी के वरिष्ट सदस्य और पुर्व अध्यक्ष शरद यादव ने शरद यादव के साथ ही पार्टी के राज्यसभा सांसद अली अनवर ने नितीश कमार के खिलाफ आवास बुलंद कर दी इसी घमासान के बीच सुमवार को जेडियू ने पुर्व मंत्री रमई राम और पुर्व सांसद अरजून राई समेट 21 बागियों को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया जेडियू प्रदेश अध्यक्ष वस्षिष्ट नाराइन सेह ने इस कारवाई को लेकर रदी सूचन जारी कर दी नेताओं ने शरद यादव के 10 से 12 अगस्त तक के बिहार दोरे में उनका साथ दिया बता दें कि रमई राम और अरजुन राए पार्टी के निर्देश को दरकिनार करते हुए शरद यादव की जनसभाओं में उनके साथ थे उन्होंने पार्टी के खिलाफ जाकर बयान भी दिया था इससे पहले जनतादल यूनाइटेड ने नोटिस जारी कर कहा था कि जो भी नेता या कारेकरता शरद यादव के साथ जाएंगे उन पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी आपको बता दें बिहार के मुख्यमंत्री और जेदियो अध्यक्ष नितीश कुमार ने शरद यादव पर कार्रवाई करते हुए उन्हें राज्जी सभा से संसदिय दल के नेता पत से हटा दिया था और उनकी जगह आर सीपी सिंह को संसदिय दल के नेता बनाया था